This thread like white outgrowth emerging from inside the green gram. अब गुड्डी ने पूछा कि मामा ये जो थ्रेड लाइक धागे जैसा वाइट कलर का आउटग्रोथ आउटग्रोथ का मतलब होता है बाहर की तरफ़ निकलना, है ना? और एमर्जिंग मतलब जो उभरा हुआ होता है। तो आउटग्रोथ मतलब जो चीज़ बाहर निकल के आ गई वो एमर्जिंग मतलब जो उभरा हुआ होता है। From inside the green gram inside मतलब ग्रीन ग्राम में से बाहर निकल कर जो ग्रोथ आ गई थ्रेड जैसी, ये क्या चीज़ है? मम्मा से पूछा गुड्डी ने। Mother this is its root तो उसकी मम्मा ने बोला कि ये उसकी रूट निकल गई है। Afterwards the entire plant is formed from this root only उसकी मम्मा ने बताया आफ्टरवर्ड मतलब इसके बाद एंटायर मतलब पूरा प्लांट इसके बाद पूरा प्लांट इस रूट से बन जाएगा। This is known as germination और इसको जर्मिनेशन कहते हैं। तो मतलब सीड से पूरा का पूरा प्लांट बनने का जो प्रोसेस है, उसको हम जर्मिनेशन बोलते हैं। Now here is a activity do the following activity and record your observations activity मतलब ये काम आपको करके देखना है और फिर रिकॉर्ड करना है, चीज़ों को नोट करना है। ऑब्जर्वेशन मतलब होता है कि आप कंटिन्यूसली किसी चीज़ को वॉच करें। मतलब कंटिन्यूसली किसी चीज़ में क्या चेंजेस आ रहे हैं, आप उसका ध्यान रखते हैं तो उसको हम बोलते हैं ऑब्जर्वेशंस तो आपको ये एक्टिविटी करते हुए सारी ऑब्जर्वेशंस चेक करनी है। अब फर्स्टली आपको क्या करना है? In a bowl take some grains of green gram moth bean chickpea and fill it with water आपको ये तीनों चीज़ें मम्मा से लेनी है green gram moth bean chickpea ये सबको लेना है और उसमें पानी डालना है मतलब पानी में भिगोना है आपको। In the second bowl place some grains of green gram moth bean chickpea in wet cloth and cover them with wet cloth मतलब अब आपको क्या करना है सेकेंड वाले बाउल में कि एक कपड़ा लेना है, गीला, उसमें कवर मतलब उनको पूरा ढक देना है, वेट मतलब गीला। तो एक गीले कपड़े में इन तीनों चीज़ों को किस किस को ग्रीन ग्राम को, मॉट को, चिकपी को, इन सबको आपको गीले कपड़े में कवर करना है, ढक लेना है। अब थर्ड वाले में क्या करना है, in the third bowl bowl मतलब होता है कटोरा, है ना? In the third bowl take some grains of green gram moth bean chickpea and leave them open अब इस लीव मतलब छोड़ दो, ऐसे ही खुला हुआ छोड़ दो। तो अब थर्ड वाले बाउल में आपको क्या करना है कि ये तीनों चीज़ों को लेकर आपको खुला ऐसे ही बस बाउल में लेना है और छोड़ देना है। रिकॉर्ड द ऑब्जर्वेशंस, रिकॉर्ड मतलब उनको नोट करना है ऑब्जर्वेशन को, जो चीज़ आप चेंजेस देख रहे हो related to their germination for few days. एक दिन में ही आपको कोई भी चेंजेस नहीं दिखेंगे, कुछ दिन तक, करीब तीन चार दिन तक आपको इन चेंजेस को देखना पड़ेगा। फिर उसके बाद आप अपनी नोटबुक में ये सब नोट करोगे। तो बा, बाउल वन में आपने क्या किया है, सिर्फ पानी डाला है, है ना, पानी में सारी चीज़ें भिगो दी। और सेकंड वाले में आपने क्या किया कि आपने उसको गीले कपड़े में रखा है तीनों चीज़ों को। अब थर्ड वाले में आप क्या कर रहे हो, ना तो पानी डाल रहे हो ना गीला कपड़ा डाल रहे हो, कुछ नहीं कर रहे हो, सिर्फ मम्मा से ले रहे हो और कटोरी में रख रहे हो। तो तीनों कटोरी में अलग अलग चीज़ें रखनी, तीनों तीन तरीके की परिस्थितियों में आपको इन चीज़ों को रखना है। मतलब पहले वाले में आप क्या करोगे कि सिर्फ पानी भर दोगे तीनों चीज़ें लेके, और दूसरे वाले में गीले कपड़े में रख रखोगे, और तीसरे वाले में कुछ नहीं, सिर्फ लेना है और रखना है कटोरी में। तो आप फर्स्ट डे में क्या चेंज देखोगे, फर्स्ट डे में आपको कोई भी चेंज नहीं दिखेगा। सेकेंड डे में जिसमें आपने पानी डाल दिया है वो थोड़े फूले हुए दिखेंगे आपको, वो फूल जाएंगे, बड़े बड़े हो जाएंगे, है ना। और जो गीले कपड़े में है जिसमें सिर्फ पानी है वो ज़्यादा बड़े बड़े दिखेंगे इसके कंपैरिजन में जिसमें सिर्फ गीला कपड़ा है, है ना। लेकिन थर्ड वाले में जिसमें ना आपने पानी डाला ना गीला कपड़ा यूज़ किया, तो उसमें कोई भी चेंज नहीं दिखेगा। तो बच्चों इसका मतलब ये हुआ कि अगर ऐसा होता ना कि आ, हम सूखे में ही रख दें उनको और वो ग्रो हो जाएं और नए उग जाएं, फिर तो मम्मा के पास कभी भी ये चीज़ें ख़त्म ही नहीं होती। लेकिन ऐसा नहीं होता, तभी तो मम्मी कंटेनर में, डिब्बे में, जिस चीज़ के अंदर इन चीज़ों को रखती है वो वैसे के वैसे ही रहते हैं और उतने ही रहते हैं। तो जब हमने उसमें पानी भी नहीं डाला, गीला कपड़ा भी यूज़ नहीं किया, तो फिर थर्ड वाले बाउल में कोई चेंजेस नहीं आएंगे। अब थर्ड डे ये वाला जो होगा जिसमें आ, सिर्फ पानी आपने डाला है, तो अब उसका जो आउटर शेल है, मतलब बाहर की जो लेयर है, वो थोड़ी थोड़ी सी आ, अंदर से वाइट दिखने लगेगा और खुलने लग जाएगी, लेकिन बहुत ज़्यादा, और उसमें लेकिन स्मेल भी आने लग जाएगी क्योंकि उसमें पानी है बहुत ज़्यादा। लेकिन इस वाले में जो और ज़्यादा थोड़े से साइज़ में बड़े हो जाएंगे, इसमें स्मेल नहीं आएगी और थोड़ा सा और बड़ा हो जाएगा थर्ड डे। फिर उसके बाद इस वाले में तो चेंजेस आने ही नहीं वाले हैं, तो बाउल थ्री में तो कोई चेंजेस आने ही नहीं वाले हैं। अब bowl four, sorry day four, day four में आप क्या करोगे, अब आप देखोगे कि ये वाला तो बिल्कुल स्मेली वाटर हो जाएगा और मतलब आपको लगेगा कि इसको हटा देना चाहिए। अब लेकिन इस वाले में क्या होगा कि इसमें आपको वाइट थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर दिखने लगेगा, मतलब वाइट धागे जैसी रचना दिखने लगेगी, इसका मतलब वो उसकी रूट है। ठीक है, अब इस वाले में, जिसमें थर्ड वाले में आपने ना तो वेट क्लोथ यूज़ किया ना वाटर यूज़ किया, इसमें आपको कोई भी चेंजेस नहीं दिखेंगे। तो स्टूडेंट्स आप इस एक्टिविटी को करिए। Thank you.